Hello friends, indian polity की थ्योरी सीरीज को हम यहाँ पर आगे बढ़ाने वाले हैं। देखिए, कैजुअली पहले बात कर लेते हैं, फिर हम इस टॉपिक की बात करेंगे। देखिए, क्या आपके दिमाग में कभी ऐसा क्वेश्चन आया है कि सर जो इंडिया के टैक्स पेयर हैं, जो टैक्स पे करते हैं, उनके पैसे का उपयोग सेंट्रल गवर्नमेंट सही जगह पर करेगी, उसका दुरुपयोग नहीं करेगी, इसकी क्या गारंटी है? तो इसीलिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में एक इंडिपेंडेंट पोस्ट बनाई गई है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोस्ट बनाई गई है जिसका नाम है comptroller and auditor general of India. Indian government भी इस पोस्ट से काफी डरती है और comptroller and auditor general of India, जिसे cag के नाम से जाना जाता है, ये धन के दुर्व्यापार पर सेंट्रल गवर्नमेंट पे प्रतिबंध भी लगाती है। काफी स्टूडेंट की डिमांड आ रही थी कि सर एसएससी की एग्जाम में cag से काफी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो एक बार इस टॉपिक को आप डिटेल में पढ़ा दीजिए। पहले भी मैंने आपको काफी बार ये पढ़ाया है, लेकिन यहाँ पर आज के सेशन में हम Comptroller And Auditor General को डिटेल में समझेंगे और लास्ट में इससे रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज की भी बात करेंगे। मेरा नाम है पंकज वैष्णव और आप सभी जानते हैं कि मैं यहाँ पर आपको indian polity और करंट अफेयर्स पढ़ाता हूँ। यहाँ पर देखिए डेली करंट अफेयर्स भी हमारा कंटिन्यू चल रहा है। अगर आप वो वीडियो नहीं देखते हैं तो आप उस वीडियो को भी वॉच करना शुरू कीजिए, क्योंकि इंडिया की हर एग्जाम में करंट अफेयर्स से क्वेश्चन डेफिनेटली पूछे जाते हैं। आइए Comptroller And Auditor General को जान लेते हैं कि ये एक्चुअल में क्या है। तो देखिए, ये एक ऐसा व्यक्ति है या एक ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है जो इस बात पर ध्यान रखती है कि इंडियन गवर्नमेंट ने जो खर्चों का अनुमान लगाया है और जिसके लिए वो बजट लेकर आए हैं, वो पैसा जो कि बजट के माध्यम से निकाला जाएगा वो सही जगह पर, सही विभाग में और सही काम के लिए खर्च हो रहा है या नहीं, कहीं उसका दुरुपयोग तो नहीं हो रहा। अगर धन खर्च नहीं हुआ तो उतना धन सेफ रखा हुआ है या नहीं, या बचा हुआ है या नहीं, इस बात को ऑडिट करने का काम Comptroller And Auditor General के द्वारा किया जाता है। यह भारत के लोक वित्त का संरक्षक कहलाता है। भारत की संचित निधि या कंसोलिडेटेड फंड जो है उसका संरक्षक भी Comptroller And Auditor General को ही कहा जाता है। भारतीय संविधान में आर्टिकल 148 में इस कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट का उल्लेख देखने को मिलता है। आर्टिकल 148 में भारतीय संविधान का आर्टिकल 148 cag की बात करता है, comptroller and auditor general of India की बात करता है। भारत की संचित निधि का संरक्षक है। जो लेखा होते हैं उन्हें ऑडिट करने का काम comptroller and auditor general of India का होता है। भारतीय संविधान के आर्टिकल 148 में उल्लेख किया गया है कि cag की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। cag की नियुक्ति और पद से हटाए जाने से संबंधित जो प्रावधान है वो संविधान के आर्टिकल 148 में उल्लेखित है।
इनकी नियुक्ति इस आर्टिकल के तहत भारत के प्रेसिडेंट करते हैं। लेकिन क्या भारत के प्रेसिडेंट अपनी इच्छा से किसी भी व्यक्ति को cag के पोस्ट पर नियुक्त कर सकते हैं क्या? नहीं। आपको पता है प्रेसिडेंट हर काम मंत्री परिषद की सिफारिश पर करते हैं। किसकी सिफारिश पर? मंत्री परिषद की सिफारिश पर। सही। तो मंत्री परिषद जिस व्यक्ति का नाम प्रेसिडेंट को भेजेंगे, प्रेसिडेंट उस व्यक्ति को आर्टिकल 148 के तहत भारत का cag नियुक्त कर देंगे। लेकिन क्या मंत्री परिषद किसी भी व्यक्ति का नाम cag के लिए भेज सकते हैं? भेज सकते हैं, पर एक क्वालिटी होना चाहिए, उसे भारत के लोक वित्त का ज्ञाता होना चाहिए, भारत के फाइनेंस का अच्छा ज्ञान होना चाहिए। ऐसे व्यक्ति का नाम मंत्री परिषद प्रेसिडेंट को cag के पद के लिए भेज सकती है और उस व्यक्ति को cag के पद पर नियुक्त कर दिया जाता है। अब आपको ये चीज समझना पड़ेगी कि मंत्री परिषद cag के पद के लिए जिस व्यक्ति का नाम भेजेगी तो मंत्री परिषद का कहीं ना कहीं बहुत ही प्रिय व्यक्ति होगा, उसी व्यक्ति का नाम cag के लिए मंत्री परिषद प्रेसिडेंट को भेजने वाली है। तो जब मंत्री परिषद बजट के माध्यम से धन को निकालेगी संचित निधि से, और उसके बाद अगर वो उसका दुरुपयोग भी कर लेती है, तो क्या गारंटी है कि cag मंत्री परिषद के द्वारा किए गए घोटाले को छुपाएगा नहीं? क्योंकि अल्टीमेटली cag के पद पर जिस व्यक्ति को भेजा गया है वो मंत्री परिषद का ही तो प्रिय होगा कहीं ना कहीं। जैसे राज्यपालों की नियुक्ति होती है, अगर बीजेपी की गवर्नमेंट सेंट्रल में है तो जितने भी स्टेट में राज्यपाल नियुक्त होंगे वो कहीं ना कहीं बीजेपी के व्यक्ति होंगे। सेम cag के पद के लिए भी ऐसे किसी व्यक्ति को सेंट्रल गवर्नमेंट में जो भी सरकार हो वो ऐसे व्यक्ति को cag के पद के लिए नाम भेज सकती है। तो इस कंडीशन में क्या गारंटी है कि टैक्स पेयर के पैसों का दुरुपयोग मंत्री परिषद या सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा नहीं किया जाएगा? तो इसके पीछे बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट आता है कि देखिए cag मंत्री परिषद ने बजट के माध्यम से जो पैसा निकाला है, किन-किन विभागों में खर्च हुआ है, इसको cag ऑडिट करता है। आगे चलकर cag अपनी रिपोर्ट भारत के प्रेसिडेंट को सौंप देता है और यह प्रावधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 151 में देखने को मिलता है, विशेष वार्षिक प्रतिवेदन। cag आर्टिकल 151 के तहत अपनी वार्षिक रिपोर्ट भारत के प्रेसिडेंट को सौंपते हैं और प्रेसिडेंट उस रिपोर्ट को पार्लियामेंट में रखवाते हैं। कहां पर? भारत की संसद में। अब जब भारत की संसद में उस रिपोर्ट को रखा जाता है, cag के ऑडिट को रखा जाता है, तो पार्लियामेंट में cag की रिपोर्ट को ऑडिट करने के लिए एक कमेटी का गठन किया जाता है जिसे कहा जाता है लोक लेखा समिति।
लोक लेखा समिति पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के नाम से जानी जाती है। जब cag की रिपोर्ट प्रेसिडेंट पार्लियामेंट में रखता है तो cag के ऑडिट की जांच करने के लिए लोक लेखा कमेटी का गठन किया जाता है। यहां पर लोक लेखा कमेटी में टोटल 22 सदस्य होते हैं, जिनमें से 15 सदस्य लोकसभा से लिए जाते हैं और 7 सदस्य राज्यसभा से लिए जाते हैं। 15 लोकसभा के सदस्यों को नामित करते हैं लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा के 7 सदस्यों को राज्यसभा के सभापति नामित करते हैं। अब यहां पर इंटरेस्टिंग चीज यह है कि लोक लेखा कमेटी में मंत्री परिषद का कोई भी मेंबर नहीं होता और यहां पर माइलस्टोन यह है कि लोक लेखा समिति का जो अध्यक्ष होता है वो हमेशा विपक्ष का नेता होता है या विपक्ष का कोई व्यक्ति होता है। अब आप समझो, cag अगर गड़बड़ी कर भी देता है अपने ऑडिट में तो cag को पता है कि मेरी रिपोर्ट अंतिम रिपोर्ट नहीं, बल्कि मेरे द्वारा किए गए ऑडिट की जांच आगे चलकर लोक लेखा कमेटी करेगी, जिसका अध्यक्ष हमेशा विपक्ष का नेता होता है। इसीलिए cag मंत्रिपरिषद के द्वारा जहां-जहां पर व्यय किया गया है संचित निधि में से पैसे निकालकर उसकी सही रिपोर्ट देता है, क्योंकि इनको पता है कि आगे चलकर मेरी रिपोर्ट को ऑडिट करने के लिए लोक लेखा समिति का गठन किया जाएगा। तीन इंपॉर्टेंट पार्लियामेंट्री कमेटी में से एक है लोक लेखा समिति। इसीलिए cag कभी भी मंत्री परिषद के बजट से जो पैसा निकाला गया है संचित निधि से और कहां-कहां पर व्यय किया गया है उसकी सही रिपोर्ट ही प्रदान करता है। इसीलिए cag को लोक लेखा कमेटी का बड़ा भाई और मार्गदर्शक कहा जाता है, क्योंकि cag की रिपोर्ट को आगे चलकर कौन जांच करेगा? लोक लेखा समिति करेगी। I hope समझ में आएगा। इस तरह से ये कहीं ना कहीं जो टैक्स पेयर हैं उनके पैसे का दुरुपयोग सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट ना कर पाए, इसके लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में cag की पोस्ट बनाई गई है और cag इस पर कहीं ना कहीं बाउंडेशन लगाता भी है। I hope समझ में आया होगा। अब हम देख लेते हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में Comptroller And Auditor General से रिलेटेड क्या-क्या प्रावधान है। यहां पर यह भी याद रखिएगा, इंडियन ऑडिट्स एंड अकाउंट्स का प्रमुख cag होता है, ठीक है। स्टेट की लेखाओं का जांच करने का अधिकार भी cag को है और सेंट्रल गवर्नमेंट की लेखाओं का जांच करने का अधिकार भी cag को दिया गया है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की लेखा का जांच कर रहा है तो cag उसकी रिपोर्ट भारत के प्रेसिडेंट को देते हैं, और अगर स्टेट की लेखाओं का जांच कर रहा है तो cag अपनी रिपोर्ट उस संबंधित राज्य के राज्यपाल को सौंपते हैं। इसके अलावा प्रेसिडेंट जो भी काम cag को दे अदर्स, वो सारे काम cag करते हैं।
अब देखिए भारतीय संविधान में क्या प्रावधान है, पहले हम उनकी बात कर लेते हैं। नियुक्ति तो हमको पता चल गई कि प्रेसिडेंट करते हैं, पर हटाया कैसे जा सकता है, इस्तीफा किसको देंगे, इनको हम कॉन्स्टिट्यूशन में आकर समझते हैं। देखिए भारतीय संविधान के आर्टिकल 148 से 151 तक के चार article comptroller and auditor general की बात करते हैं। ये चार आर्टिकल कौन-कौन से हैं? तो देखिए आर्टिकल 148 सीधी बात करता है भारत के cag की नियुक्ति और पदमुक्ति से संबंधित। इसके बाद 149 cag के कार्य और शक्तियों की बात करता है। आर्टिकल 150 संघ एवं राज्यों के लेखा प्रारूपों के संबंध में राष्ट्रपति को cag सलाह देगा। आर्टिकल 50 में प्रावधान देखने को मिलता है। आर्टिकल 51, 151 अंकेक्षण प्रतिवेदन की बात करता है, मतलब वार्षिक रिपोर्ट cag अपनी राष्ट्रपति को सौंपेंगे और राष्ट्रपति उसको बाद में संसद के पटल पर रखवाएंगे। ठीक है, तो ये वार्षिक प्रतिवेदन आपको यहां पर तीन आर्टिकल याद करेंगे, काम हो जाएगा। आर्टिकल 148 cag की नियुक्ति कैसे की जाए और पद से कैसे हटाया जा सकता है। 149 cag के कार्य और शक्तियां, 151 cag की वार्षिक प्रतिवेदन cag किसको सौंपते हैं, भारत के प्रेसिडेंट को सौंपते हैं। अब आपको यहां पर यह तो पता चल गया कि आर्टिकल 148 में cag के पद का उल्लेख किया गया है और इसके तहत cag की नियुक्ति भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है। क्योंकि नियुक्ति प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है, इसीलिए अगर cag को अपना पद छोड़ना है कार्यकाल के बीच में, तो ये प्रेसिडेंट को अपना इस्तीफा देकर अपना पद छोड़ सकते हैं। लेकिन अगर इस्तीफा नहीं देते तो सामान्य परिस्थिति में cag का जो कार्यकाल है वो 6 वर्ष या 65 वर्ष का होता है, जो भी पहले हो। 65 वर्ष की उम्र इनकी रिटायरमेंट की एज है। उसके बाद ये राज्य या केंद्र सरकार में कहीं पर भी लाभ के पद पर कार्य नहीं कर सकते। तो आर्टिकल 148 में cag की नियुक्ति प्रेसिडेंट करते हैं, इस्तीफा देना है तो भी प्रेसिडेंट को देके अपना पद छोड़ सकते हैं। लेकिन अगर इन्हें इनके कार्यकाल के दौरान इनके पद से हटाना है तो इनका जो पद है cag का वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस के बराबर होता है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के समान होता है। तो इन्हें cag को उनके पद से उसी प्रोसीजर के द्वारा हटाया जा सकता है जिस प्रोसीजर के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के जज को उनके पद से हटाया जाता है। मतलब संसद के दोनों सदनों में विशेष बहुमत के आधार पर अगर बिल पास हो जाता है cag को हटाने से संबंधित, उपस्थित और मतदान करने वालों का विशेष बहुमत चाहिए होगा दोनों सदनों में, तब cag को या सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को उनके पद से हटाया जा सकता है। तो cag की पोस्ट किसके समानांतर है? तो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के समानांतर है।
क्लियर हो जाता है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक लोक वित्त का संरक्षक होने के साथ ही देश की संपूर्ण वित्तीय व्यवस्था का नियंत्रक भी होता है। लोक वित्त का संरक्षक है, आपके पैसे को कहीं ना कहीं संरक्षित करता है। आपका जो टैक्स आपने पे किया था, जो धन पे किया था, उसको संरक्षित करने का काम cag के द्वारा किया जाता है। नियुक्ति अभी मैंने आपको बताया, प्रेसिडेंट करते हैं भारत के, हालांकि मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर करते हैं, पर नियुक्ति प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है। कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष का होता है, जो भी पहले हो। इससे पहले प्रेसिडेंट को अपना त्याग पत्र देकर अपना पद छोड़ सकते हैं। जब रिटायर हो जाएंगे तो अवकाश प्राप्ति के बाद cag सरकारी पद धारण नहीं कर सकते या किसी भी लाभ के पद पर नहीं रह सकते। हटाने संबंधित प्रावधान वही है जो कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस को हटाने के लिए यूज किया जाता है। दोनों सदनों में उपस्थित और मतदान करने वालों का टू अपॉन थ्री मेजोरिटी, मतलब स्पेशल मेजोरिटी से अगर बिल पास हो जाता है cag को हटाने का, तो cag को अपना पद छोड़ना पड़ेगा। ओके, दोनों सदनों में विशेष बहुमत से ऐसा बिल पास होना चाहिए, तो इन्हें इनके पद से हटाया जा सकता है। वेतन और भत्ते सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के समान है, क्योंकि इनका पद सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के समान है, और वेतन और भत्ते cag के भारत की संचित निधि से दिए जाते हैं, कंसोलिडेटेड फंड से दिए जाते हैं। अब यहां पर एक नोट याद रखिएगा जो कि मैंने आपको शुरुआत में भी बता दिया था, भारत तथा प्रत्येक राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र की संचित निधि से किए गए सभी व्यय विधि के अधीन हुए हैं या नहीं, सही तरीके से हुए या नहीं, इस बात को ऑडिट करने का या जांच करने का अधिकार इसको दिया गया है, cag को दिया गया है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के लेखाओं को ऑडिट कर रहे हैं cag तो अपनी रिपोर्ट भारत के राष्ट्रपति को देंगे, और अगर स्टेट के लेखाओं को ऑडिट कर रहे हैं तो अपनी रिपोर्ट संबंधित राज्य के राज्यपाल को सौंपेंगे। ओके, तो ये हो जाता है cag. चार आर्टिकल में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में उल्लेख किया गया है, लेकिन आपको केवल तीन आर्टिकल याद रखने हैं, आर्टिकल 148, 149 और 151। 150 को आप छोड़ दीजिए, 148, 149 और 151 को यहां पर याद रखिए। तो ये है cag का पद, नियुक्ति कैसे होती है, संविधान में क्या प्रावधान है, क्या इंपॉर्टेंस है देश में, कॉन्स्टिट्यूशन में, इसके बारे में मैंने आपको एक एक करके पूरी जानकारी दे दी। अब हम क्वेश्चन आंसर को डिस्कस कर लेते हैं, कुछ चार पांच क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं जल्दी से। उसके पहले एक अपडेट देता हूं। देखिए, Crazy GkTrick के रूट एप्लीकेशन का एक साल पूरा होने के उपलक्ष्य में आपके लिए सेल शुरू हुई है, जो कि देखिए।
रूट एप्लीकेशन पर आपको 80% तक का ऑफ सभी कोर्सेज पर देती है। तो आप बिना देर किए रूट एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और वहां पर किसी भी कोर्स पर आपको 80% तक का ऑफ इजीली मिल जाएगा। देर मत कीजिए, कुछ समय के लिए ही है सेल, सारे कोर्सेज आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आपके लिए आरंभ बैच भी शुरू की गई है रूट एप्लीकेशन पर, जहां पर जीएस के सभी सब्जेक्ट जो भी आपको यहां पर दिख रहे हैं बहुत ही डेप्थ में जाकर पढ़ाए जाने वाले हैं, बहुत ही बेसिक से पढ़ाए जाएंगे, जिससे इंडिया की किसी भी एग्जाम में, स्टेट की किसी भी एग्जाम में अगर आपको जीएस का कोई भी क्वेश्चन आता है आप इजीली फाइट कर पाओगे। और करंट भी आता है, करंट अफेयर्स भी आता है, लेकिन उसके लिए आपको डेली करंट अफेयर्स चैनल पर शुरू हो गया है, वहां पर डेली करंट अफेयर्स आपको मैं ही पढ़ाता हूं, तो आप उसे ज्वाइन कर लीजिए। रोज देखिए वीडियो, क्योंकि करंट के क्वेश्चन कहीं से भी आ सकते हैं। इसके अलावा आपको मेरी मैराथन भी मिलती रहेगी करंट अफेयर की, वहां पर उसे भी आप जाकर देख सकते हैं। ठीक है, आइए क्वेश्चन आंसर डिस्कस कर लेते हैं cag से संबंधित। पहला देखिए, भारत के cag के बारे में सही कथन है। इनमें से कौन सा कथन cag से संबंध में सही? देखिए, इनकी नियुक्ति प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है क्या? आर्टिकल 148 हमने पढ़ा है, तो ये पहला ही कथन सही हो जाता है। बाकी देखिए, उन पर महाभियोग चलाया जा सकता है, गलत है। महाभियोग केवल प्रेसिडेंट के ऊपर आ सकता है, देश के संविधान में यह प्रावधान किया गया है आर्टिकल 61 में। वह केवल लोक उपक्रमों का लेखा परीक्षण कर सकते हैं, गलत है। जो काम प्रेसिडेंट सौंपेंगे वो काम cag करेंगे, मैंने आपको बताया था, तो यह कथन भी गलत हो जाता है। सेवानिवृत्ति के बाद सरकार में लाभ के पद पर काम कर सकते हैं, नहीं कर सकते, ना तो सेंट्रल गवर्नमेंट में ना ही किसी स्टेट गवर्नमेंट में लाभ के पद पर रिटायरमेंट के बाद काम नहीं कर सकते। तो केवल एक कथन यहां पर सही है, आंसर ए यहां पर सही हो जाता है। इनकी नियुक्ति भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है। सेकंड देखिए, भारत के cag किसके लिए मुख्य लेखाकार तथा परीक्षक के रूप में काम करते हैं? किसके लिए काम करते हैं? तो संघ सरकार के लिए करते हैं, सेंट्रल के लेखाओं को ऑडिट करते हैं, बिल्कुल सही। राज्य के लेखाओं को भी ऑडिट करते हैं, तो ये भी सही हो जाएगा। मतलब आंसर सी, संघ तथा राज्य सरकार दोनों के लिए काम करते हैं। आगे देखिए, कौन अपनी सेवानिवृत्ति के बाद संघ या राज्य के अधीन लाभ का पद धारण नहीं कर सकता? इजी, पूरा सेशन देखा है हमने। ये हो जाते हैं Comptroller And Auditor General, सही है। महान्यायवादी या महाधिवक्ता जो है वो पद धारण कर सकते हैं अपने रिटायरमेंट के बाद भी, लेकिन cag नहीं कर सकते कोई भी लाभ का पद धारण। तो आंसर हो जाएगा आंसर बी। ओके, केवल दो यहां पर सही है।
कौन से कार्य भारत के cag नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षण के कार्यों की परिधि में आते हैं, cag की कार्यों की परिधि में आते हैं? आइए देखते हैं मल्टीपल चॉइस में। वह यह सुनिश्चित करता है कि विधानमंडल द्वारा स्वीकृत धन प्राधिकृत अधिकारी द्वारा निर्धारित कार्यों पर ही खर्च किया गया है। बिल्कुल सही, स्टेट को भी ऑडिट करता है ना, तो वो देखेंगे कि भैया जिसको अथॉरिटी है वही व्यक्ति धन या वही संस्था धन व्यय कर रही है कि नहीं, सही जगह कर रही है कि नहीं, तो ये cag चेक करता है। बिल्कुल सही। वह अपना प्रतिवेदन राष्ट्रपति और राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत करते हैं। स्टेट का होता तो राज्यपाल को, सेंट्रल का होता तो प्रेसिडेंट को। सही है। वह संघ के साथ साथ राज्यों के धन पर भी अपनी सतर्क दृष्टि रखता है, तो यह भी बिल्कुल सही हो जाएगा। मतलब तीनों ही यहां पर बिल्कुल सही है, एक, दो और तीन। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन होगा आई थिंक। देखिए, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? फिर से मल्टीपल चॉइस। देखिए ऐसे क्वेश्चन से अब आपको डरने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अगर आपने थ्योरी सेक्शन को ध्यान से देखा होगा तो इजीली फाइट कर लोगे। देखो, उसे पद से हटाने की प्रक्रिया और आधार वे ही है जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को पद से हटाने के हैं। बिल्कुल सही है ना, सेम प्रोसीजर है क्योंकि पोस्ट समानांतर है, तो ये कथन सही है। सेकंड, वह राज्य और केंद्र दोनों के लेखाओं की जांच करता है। बिल्कुल सही, ये तो हम पढ़ते ही आ रहे हैं लगातार। तो एक और दो दोनों ही यहां पर cag के संबंध में बिल्कुल सही है। आंसर सी यहां पर सही हो जाएगा। इजी। तो अब किसी भी एग्जाम में, चाहे एसएससी हो, पीएससी हो या फिर स्टेट की कोई अदर एग्जाम हो, हर जगह अगर cag सब क्वेश्चन आएंगे तो इजीली फाइट कर पाओगे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आते हैं, बस एक बार प्रोसीजर समझ लो, कॉन्स्टिट्यूशन में क्या प्रावधान है वो समझ लो, तो cag से फिर आपका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। आई होप सेशन अच्छा लगा होगा, पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट सेशन में किसी नए अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।